नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 14 सितंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है बुधवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का दक्षिणायन चल रहा है, ऋतु वर्षा का है, महीना भाद्रपद का है, कृष्ण पक्ष की चौथी तिथि है, नक्षत्र अश्विनी है, योग व्याघात है, दिन का जो कर्ण है वो बाल है और जो रात का कर्ण है वह कौलव है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा सुबह दस बजकर पचास मिनट से लेकर बारह बजकर बाईस मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बजकर अट्ठावन मिनट से लेकर बारह बजकर छियालीस मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर बाईस मिनट से लेकर एक बजकर चौपन मिनट तक और यमगंड काल सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट से लेकर नौ बजकर सत्रह मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन मेष राशि में भ्रमण करेगा। यह चंद्रमा हर्षल और राहु से युति योग करने जा रहा है, शुक्र से नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में स्थित राहु और हर्षल के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके दशम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है थोड़ा स्ट्रेसफुल आपके लिए साबित हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। आपके जो निर्णय है वो पूरी तरह से चूक सकते हैं। उसी प्रकार आपके रिलेशनशिप में जो व्यक्ति उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। खास करके जो व्यक्ति स्टेज से रिलेट करते हैं, ड्रामाज या फिर बॉलीवुड से रिलेट करते हैं, उनके लिए आज का जो दिन है काफ़ी अच्छा और महत्वपूर्ण साबित होगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना काफ़ी अच्छी बनती है अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो। तो कुल मिला के देखा जाए तो पैसे के मामले में दिन अच्छा होगा, लेकिन ऐसे किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना जिसकी वजह से आपके जीवन की दिशा ही बदल जाए। छोटी मोटी बातों को लेकर आज आपको गुस्सा, आज आपका, आज आपके जो तेवर है वो तीखे नजर आ सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके चतुर्थ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके अष्टम भाव में स्थित शनि, आपके भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेसफुल आपके लिए हो सकता है। जो भी आप काम करोगे वो ठीक नहीं होंगे, वो फंसते हुए नजर आएंगे, मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाएगी, जिसकी वजह से चिड़चिड़ापन आप में ज़्यादा देखा जाएगा। तो मानसिक तौर पर आज का जो दिन है आपके लिए प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन से भरा होगा। इसी वजह से जो भी आपके दिन रोज़मर्रा के जो काम है वही कीजिए, अलग से जाके कोई भी काम नहीं करना क्योंकि वो पूरा नहीं हो पाएगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह, आपके तृतीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है मिला जुला साबित होगा। खास करके आज का जो दिन है इसमें आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी हो सकते हैं। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ जो दिन है वो काफ़ी अच्छा कट सकता है। लेकिन पैसे के मामले में कोई भी महत्वपूर्ण डिसीजन बिल्कुल भी नहीं लेना। हालांकि आपके जो मित्र परिवार हैं उनके साथ मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से आपके जो रिलेशनशिप है उसमें प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, बस उसी के ऊपर आपको थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके द्वितीय भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके सप्तम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात आपके लिए साबित होगी, जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वह तकरार काफ़ी बढ़ भी सकती है। उसी प्रकार आपके घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वह काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। लेकिन अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों के लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं।
इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित राहु और शुक्र के और राहु और हर्षल के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आप ही के राशि में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। आज आपकी जो एनर्जी लेवल है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, लेकिन आपका जो मूलभूत स्वभाव है कि आप बहुत बड़ा सोचते हो और इसी वजह से आज के दिन अगर आप कुछ ऐसे निर्णय लेते हो और जैसे कि आपका जीवन का जो दिशा है बदल जाए, उस प्रकार के निर्णय आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। अगर लेते हो तो भविष्य में जाके आपको उसका खामियाजा भी भुगतना पड़ सकता है। तो थोड़ा सा चौकन्ना रहना ज़्यादा आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित राहु और हर्षल के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। अगर समाज विरोधी कोई आप काम करते हो तो उसके संदर्भ में फंसने के पूरे के पूरी संभावना आज के दिन काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। बस इन्हीं सभी बातों पर आपको आज के दिन थोड़ा ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा नव पंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके चतुर्थ भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेसफुल आपके लिए हो सकता है। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये जो तकरार है वो काफ़ी बढ़ भी सकती है। तो आपको स्वयं पर स्वयं पर थोड़ा सा कंट्रोल करना आवश्यक होगा। आपके जो घर के लोग हैं उनके साथ भी छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित राहु और हर्षल के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके दशम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है।
काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन आपके लिए हो सकता है। कोई भी निर्णय किसी भी प्रकार के, चाहे छोटे हो या बड़े, आज के दिन बिल्कुल भी नहीं लेना। खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ ऐसी कोई बातें हो सकती है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। आज के दिन किसी भी व्यक्ति पर विश्वास करके कोई काम करते हो तो वो पूरा नहीं होगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। बस इन्हीं को ऊपर आपको ध्यान देना होगा। लेकिन अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ ये चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके भाग्य भाव में से शुक्र के साथ ये चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके तृतीय भाव में स्थित, आपके द्वितीय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण दिन आपके लिए साबित होगा। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव होगी और वो मिस अंडरस्टैंडिंग की वजह से ज़्यादा होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। अगर आप शेयर मार्केट से डील करते हो तो आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण ट्रेड, बड़े निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, ये बात जान लेना ज़्यादा आवश्यक है। हालांकि आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना या फिर उनसे आपको कुछ अच्छी मदद या फिर सलाह मिलने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बन रही है। आज के दिन आपके खर्चे वगैरह भी ज़्यादा हो सकते हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके अष्टम भाव में स्थित शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आप ही के राशि में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, आपके जो घर के लोग होंगे, खास करके जो महिला सदस्य रहेंगे, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर टकराव हो सकती है और वह काफ़ी बढ़ भी सकती है। उनके स्वास्थ्य के बारे में भी ध्यान देना काफ़ी ज़्यादा आवश्यक होगा। आज का जो दिन है उसमें आपको अनपेक्षित लाभ वगैरह मिल सकते हैं, लेकिन खुद के स्वास्थ्य के बारे में भी थोड़ा ध्यान देना होगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो थोड़ा स्ट्रेसफुल जो दिन है वो आज आपका हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके सप्तम भाव में से शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज का जो दिन है बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कोई भी काम अगर आप करते हो तो वो पूरे तो नहीं होंगे, उसमें आप चीट आपके साथ चीटिंग वगैरह हो सकती है, जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा चिड़चिड़ापन आप में देखा जाएगा। हालांकि आज के दिन आपका घूमना फिरना हो सकता है। अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी, लेकिन दिन थोड़ा स्ट्रेसफुल आपके लिए हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। वहीं पर स्थित हर्षल और राहु के साथ यह चंद्रमा युति योग करने जा रहा है। आपके षष्ठ भाव में स्थित हर्षल शुक्र के साथ यह चंद्रमा नवपंचम योग यानी कि त्रिकोण योग करने जा रहा है। आपके लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। आज के दिन किसी भी प्रकार के खर्चे या फिर इन्वेस्टमेंट बिल्कुल भी नहीं करना, आपके जो अंदाज है वो पूरी तरह से चूक सकते हैं। दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो वहाँ पर भी मिसअंडरस्टैंडिंग की वजह से प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन बहुत ही ज़्यादा आ सकते हैं, तो ध्यान रखिए ये बात जान लेना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। तो दोस्तों ये था दिनांक 14 सितंबर 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।